गुड मॉर्निंग आज मैं फिर से आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हस्बैंड की लंच बॉक्स रेसिपी। तो आज मैंने आटा छान कर नहीं रखा था, इसलिए मैंने घर के बाहर जाकर पहले गेहूँ का आटा छान कर लिया है। अब सबसे पहले मैं किचन को साफ़ करूँगी। इस किचन को मैं रात को ही लिक्विड डिश वॉश से साफ़ कर लेती हूँ, लेकिन सुबह फिर एक फड़का मार देती हूँ। अगर आपको कम टाइम में तिफिन बॉक्स बनाना है तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर मैंने रात को ही कोथिम्बीर वड़ी बनाकर रखी थी और इसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की है। लिंक चाहे तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। ये वड़ी फ्रिज में आप पाँच से छः दिन तक इस तरह से स्टीम करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। जब भी कभी आपको जल्दी जल्दी में तिफिन बनाना हो तो इस तरह की रेसिपी बहुत ही हेल्पफुल होती है। यहाँ पर ये ठंडी होने के कारण बहुत ही अच्छे से कटिंग हो रही है, तो इसके हम स्क्वायर स्क्वायर पार्ट कट करेंगे और बाकी की बची हुई जो कोथिम्बीर वड़ी है इसे हम फ्रिज में फिर से रख देंगे। इसके अलावा भी कम टाइम में तिफिन बनाने की बहुत सारी आइडिया है जो इस वीडियो में मैंने बताई है। ये है काले राजमे की दाल, जिसे मैंने 20 मिनट पहले भिगो कर रखा था। अब इसका पानी चेंज किया है और इसे दो से तीन बार अच्छे से धोकर हम इसे रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है नॉन स्टिक पैन। इस नॉन स्टिक पैन में तेल डालकर तेल डालकर हम वड़ी को करेंगे शैलो फ्राई। आप चाहो तो इसे तेल में डीप फ्राई भी कर सकते हो। जब भी कोई भी वीडियो बनाना होता है तो मुझे एक घंटे पहले ही प्रिपरेशन करनी होती है और यहाँ अभी तक छः भी नहीं बजे हुए, बाहर का मौसम है, रात को शायद हल्की सी बारिश भी हुई थी। तो पैन में मैंने तेल डाल दिया है, दो चम्मच इतना तेल काफ़ी है शैलो फ्राई करने के लिए। तो सारी वड़ियाँ मैंने चॉपिंग बोर्ड से प्लेट में निकाल कर रख दी है। अब इसे हम एक एक करके पैन में रखेंगे। गैस को हमेशा लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखना है अगर आपको वड़ी फ्राई करनी है, तभी ये वड़ी है ना कुरकुरी बन जाती है। वड़ी को पैन में रखकर मैंने टमाटर को चॉप करके लिया है और करी पत्ता भी निकाल दिया है। उसके साथ साथ मैंने कोकोनट को भी ग्रेट करके लिया है क्योंकि हमें काले राजमे की दाल को देना है तड़का। लेकिन तड़का देने से पहले ही वड़ी नीचे की साइड से क्रिस्पी हो गई है तो इसे हमने फ्लिप कर दिया है और ऊपर से फिर से थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे और बीच वाली साइड में लेंगे और साइड वाली बीच में लेंगे। इसे करने से वड़ी जल्दी से पक कर तैयार होगी। तो कुकर में मैंने डाले है करी लीव्स, तेल, राई डाली है, जीरा डालना है, थोड़ा सा हींग भी डालना है। हींग से भी अच्छी टेस्ट आती है और वो खाने के लिए भी अच्छा होता है। धनिया पाउडर डाली है, हल्दी की पाउडर डाली है और ये सब डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाला है कांदा लहसुन मसाला। तो कांदा लहसुन मसाला भी मैंने घर का बनाया हुआ है और उसकी भी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। तो कांदा लहसुन मसाला मैंने करीब एक टेबलस्पून इतना डालना है। टमाटर मैंने कुकर में डाल दिया है और इसे अच्छे से रोस्ट करके लेना है। जब टमाटर हल्का सा पक जाए तो हमें डालना है इसमें नमक।
और नमक डालने के बाद भी इसे हमें अच्छे से सौटे कर देना है। थोड़ा सा और तेल मैंने इसमें डाल दिया है। अब टमाटर पक चुका है तो हम डालेंगे कांदा लहसुन मसाला। अगर आपके यहाँ कांदा लहसुन मसाला नहीं होता तो आप यहाँ पर लाल मिर्च की पाउडर डाल सकते हो। दाल मैंने कुकर में डाल दी है। दाल भिगो कर रखने से एक तो अच्छे से जल्दी से पक भी जाती है और दूसरा ये होता है कि ये हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पर मैंने धनिए को साफ़ करने के लिए ले लिया है। साफ़ करने के बाद इसे पानी से धो लिया है। बीच बीच में मेरी नज़र वड़ी के ऊपर भी है। वड़ी को भी बीच बीच में फ्लिप करना है। धनिया को काट कर लिया है। अब हम धनिया और ग्रेटेड कोकोनट डालने वाले हैं कुकर में। उससे पहले मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। जितने आपको आमटी बनानी है उतना ही यहाँ पर पानी डालना है। अब धनिया और ग्रेटेड कोकोनट गया है कुकर में और एक उबाल आने के बाद हम गैस के ऊपर ढक्कन रख देंगे। महाराष्ट्र में हर हफ्ते में एक बार तो ये हर घर में बनती है और महाराष्ट्र में इसे घेवड़ियाची आमटी बोला जाता है। तो ये बहुत ही टेस्टी होती है। ऊपर से मैंने गरम मसाला डाला है दो पिंच इतना और यहाँ पर कुकर का ढक्कन लगा कर रख दिया है। बाकी सारी चीज़ें मैंने जगह पर रख दी है क्योंकि यहाँ पर मुझे किचन साफ करके फिर से गेहूँ का आटा गूंदना है। फिर से मतलब अभी तक मैंने गूंदा नहीं है। तो यहाँ पर वड़ी भी तैयार है। गैस को बंद करके वड़ी को मैंने टेबल के ऊपर रख दिया है। कुकर की एक सीटी हाई गैस की फ्लेम पर और बाकी दो सीटियाँ लो गैस की फ्लेम पर। तो कुकर को मैंने दूसरे बर्नर पर शिफ्ट कर दिया है और बीच वाले बर्नर पर मैंने तवा रख दिया है क्योंकि इसमें हमें सेकनी है रोटियाँ। आटा गूंदने के बाद पाँच मिनट मैंने इसे रेस्टिंग टाइम पर रखा था और अब हम उसी आटे से रोटियाँ बेल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने छः रोटियों का ही आटा गूंदा है और इतनी रोटियाँ काफ़ी है हमें नाश्ते और लंच के लिए। अगर आप फास्ट तिफिन बनाना चाहते हो तो घर में आप हमेशा लहसुन की चटनी या फिर अलसी की चटनी, तिल की चटनी बनाकर भी रख सकते हो। कोई भी आमटी बनाने के बाद आप सूखी सब्जी में वो चटनियाँ भी परोस सकते हो। और अगर आपको तिफिन में सिर्फ एक ही सब्जी देनी है जो कि ना ज़्यादा सूखी और ना ही ज़्यादा पतली, तो उसमें भी है बहुत सारे ऑप्शन, जैसे कि आप मशरूम मसाला दे सकते हो, मटर पनीर दे सकते हो, या फिर आप पनीर की सिर्फ सब्जी बनाकर दे सकते हो, मिक्स वेज बनाकर दे सकते हो, बैंगन आलू की सब्ज़ी बनाकर दे सकते हो, दाल मेथी को बनाकर आप दे सकते हो। तो यहाँ पर मेरा तो तिफिन तैयार है। तो एक डिब्बे में मैंने गेहूं की रोटियां रख दी है, दूसरे डब्बे में हमें रखनी है आमटी और तीसरे में जाएगी कोथिम्बीरी की वड़ी। इस कोथिम्बीर वड़ी में मैं ऊपर से डालने वाली हूँ सॉस, तो जिसको पसंद है वो सॉस डाल सकते हो या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। इसी तरह से मेरा फटाफट से हस्बैंड टिफ़िन बॉक्स बनके तैयार है। आपने आज क्या बनाया टिफ़िन के लिए हो या फिर लंच के लिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।